स्कूल शुरू करना न केवल एक बिज़नेस है, बल्कि ये एक प्रकार की समाज सेवा भी है, जिसमें आप शिक्षा के माध्यम से एक सुशिक्षित और सभ्य समाज के निर्माण में अपना योगदान दे सकते हैं। इस कारण इसे एक संतुष्टि देने वाला बिज़नेस भी कहा जा सकता है। लेकिन भारत में इसे शुरू करने के लिए बहुत सी तकनीकी और कानूनी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। स्कूल खोलना एक मुश्किल प्रक्रिया है, जिसमें कुछ लीगल औपचारिकताएँ होती हैं, जिन्हें पूरा करना अनिवार्य होता है। इसके लिए उपयुक्त प्लानिंग और थोड़े अनुभव की आवश्यकता होती है। स्कूल शुरू करने के लिए कुछ लोग स्कूल कंसल्टेंट की सहायता लेते हैं तो कुछ अपने अनुभवों से ही खुद सीखते हुए आगे बढ़ते हैं। किसी भी स्कूल को सफल बनाने के लिए यदि प्राइमरी स्कूल या प्ले स्कूल खोलकर शुरू किया जाए तो राह लंबी लेकिन आसान रहती है। तो स्कूल खोलने के लिए आपके पास सही लीगल इन्फॉर्मेशन होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले स्कूल के लिए बोर्ड निर्धारित करें कि स्कूल में राज्य का बोर्ड होगा या सीबीएसई, इसके अनुसार ही शैक्षणिक कार्यक्रम तय किया जा सकता है। तो आज हम जानेंगे भारत में आप स्कूल कैसे खोल सकते हैं, कैसे कैसे इसका बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं और छोटे लेवल से स्टार्ट कर सकते हैं बहुत कम इन्वेस्टमेंट के साथ। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। आपको स्कूल के रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना होगा, फिर एनओसी और अन्य आवश्यक अप्रूवल लेने होंगे। म्यूनिसिपल प्राधिकरण और शिक्षा विभाग और स्वास्थ्य विभाग इस काम में आपकी मदद करेंगे। अप्रूवल पाने के लिए आपके पास बेसिक स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर, इंटीरियर और योग्य स्टाफ होना ज़रूरी है। सच ये है कि भारत में एक बार आपने स्कूल के लिए सभी अप्रूवल ले लिए तो स्कूल खोलना सरल और सुगम हो जाता है। सामान्यतः ये सलाह दी जाती है कि सेकेंडरी स्कूल शुरू करने के लिए पहले प्राइमरी स्कूल को ही आगे बढ़ाना सही रहता है। ये आपकी कई तरह से मदद कर सकता है। आप डॉक्यूमेंट बनाने के लिए पहले से तैयार होते हैं और आपको थोड़ा अनुभव भी होता है। जैसे आप स्कूल शुरू करने के लिए आवश्यक नॉर्म्स और गाइडलाइन के प्रति भी जागरूक होते हैं, इससे आपका केस भी अप्रूवल पाने के लिए स्ट्रांग हो जाता है। हालाँकि कुछ स्कूल ऐसे भी हैं जो कि प्राइमरी एजुकेशन के बाद के पाँचवीं से दसवीं तक के होते हैं। अप्रूवल पाने के लिए बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, इंटीरियर और इंटीरियर और ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। इन सब में ज़मीन संबंधित बिल्डिंग लेआउट, स्कूल में सुविधाएँ और स्टाफ संबंधित जानकारी होती है। हर बोर्ड की अपनी कुछ शर्तें होती हैं जिस पर स्कूल को खरा उतरना होता है। यदि आप कोई विशेष बोर्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो पहले उनकी शर्तों को अच्छे से पढ़ लें और समझ लें। यदि आवश्यक लगे तो इसमें वकील की मदद भी ली जा सकती है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है कि बोर्ड आपके पास उपलब्ध सुविधाओं से संतुष्ट हो। इसलिए पहले से यदि तैयार होंगे तो बाद में कम तकनीकी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। आर्थिक व्यवस्था भी समय पर उपलब्ध होना बहुत आवश्यक है। आप फाइनेंस इंस्टीट्यूट, बैंक या अन्य किसी निजी लेकिन सर्टिफाइड कंपनी से लोन ले सकते हैं और इसके बाद फाइनेंशियल रिकॉर्ड रखना भी ज़रूरी है। शिक्षा और स्वास्थ्य विभाग से मिला अप्रूवल की अब आवश्यकता होगी। इसके लिए आपके पास विस्तृत बिजनेस प्लान के साथ स्ट्रक्चर के ब्लूप्रिंट की भी आवश्यकता होगी। यदि आपके पास कंस्ट्रक्शन तैयार होगा तो आप इसे प्रपोजल के अनुसार भी तैयार करवा सकते हैं।
यदि आपने पहले से ही एफिलिएशन के लिए अप्लाई कर दिया है तो आप ये रिकॉर्ड्स भी सबमिट करवा सकते हैं। स्कूल के लिए अध्यापकों का चयन एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। प्ले स्कूल से लेकर हायर सेकेंडरी स्कूल तक टीचर्स की योग्यता के मापदंड भी अलग अलग होते हैं। ऐसे में चयन के लिए अनुभव की आवश्यकता होती है। इसके लिए आप सरकार के बनाए गए नियमों का अनुसरण करते हुए कुछ अनुभवी व्यक्तियों की मदद भी ले सकते हैं, जिससे स्कूल को बेस्ट टीचर्स मिले। अब स्कूल के लिए जगह का निर्धारण कैसे करते हैं? स्कूल शुरू करने के लिए सबसे पहला चरण है एक अच्छी जगह की तलाश करना। इसके लिए आपको बहुत सावधान रहना होगा, क्योंकि बच्चों की सुरक्षा, स्कूल की निष्ठा और शांति के साथ खेलने के लिए खुले मैदान जैसी कुछ मूलभूत ज़रूरतें होना ज़रूरी होता है। वास्तव में स्कूल के लिए अच्छी और पर्याप्त ज़मीन के साथ शहर में उसकी लोकेशन और आसपास का माहौल भी अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। यदि आप सेकेंडरी स्कूल खोलना चाहते और आपने शहर तय कर लिया है तो अपनी सेकेंडरी स्कूल के लिए मार्केट और छात्र भी तैयार करें। मतलब ऐसा एरिया जो पहले IT hub हो, वहाँ आई बी, आई सी आई, आई सी ई या सीबीएसई स्कूल खोलना आसान होगा, जबकि ऐसी लोकेशन को अवॉइड करें जहां पहले से कोई स्थापित सेकेंडरी स्कूल हो। सीबीएसई स्कूल के लिए जो ज़मीन ली जा रही है उसके भी अलग अलग मानक निर्धारित हैं। शहर के भीतर सीबीएसई स्कूल शुरू करने के लिए कम से कम एक एकड़ ज़मीन होना ज़रूरी है, जबकि शहर से बाहर शुरू करने के लिए ये लिमिट 1.5 एकड़ है और ज़मीन भी एक ही जगह और एक ही टुकड़े में होना भी ज़रूरी है। सीबीएसई स्कूल के लिए कम से कम 1.5 एकड़ ज़मीन की आवश्यकता होती है। इसके साथ कुछ अन्य कारक जैसे शहर, वहाँ की आबादी, लोकेशन जैसी कुछ बातें भी महत्वपूर्ण हैं। सीबीएसई के नए नियमों के अनुसार मेट्रो में स्कूल शुरू करने के लिए 1600 स्क्वायर मीटर यानी 0.4 एकड़ से ज़्यादा होना चाहिए। प्ले स्कूल कैसे शुरू करें? भारतीय संविधान में आर्टिकल 21 ए के तहत 2009 में सरकार द्वारा बनाया गया दी एक्ट टू एजुकेशन के अनुसार 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा मुफ्त और अनिवार्य है। हालांकि अब भी बहुत से छः वर्ष की उम्र के नीचे के बच्चे शिक्षा के मूलभूत अधिकार से वंचित हैं। ऐसे में प्ले स्कूल खोलने के लिए बने नियमों का पालन करना और भी ज़रूरी हो जाता है। सबसे पहले ये तय करना आवश्यक है कि प्ले स्कूल कौन से प्रकार का होगा। मतलब आप डे केयर, फुल टाइम या सिर्फ कुछ घंटों के लिए चलने वाला प्ले स्कूल में से कोई भी एक चुन सकते हैं। इसका बजट और इन्वेस्टमेंट इसके इंफ्रास्ट्रक्चर, जरूरतों, विज्ञापन और आवश्यक उपकरणों पर निर्भर करता है। अभी सरकार ने कुछ योजनाएं भी शुरू की हैं जिनमें महिलाओं को खुद का प्री स्कूल बनाने के लिए चाइल्ड केयर सेंटर खोलने के लिए भारतीय महिला बैंक और पंजाब नेशनल बैंक से बीएमबी परवरिश लोन मिल सकता है, जो कि 12 परसेंट ब्याज पर मिलता है और इसे पाँच सालों में वापस चुकाना होता है। National council for teacher education guideline के अनुसार ही टीचर और अन्य स्टाफ को नियुक्त करना होता है। एक प्री स्कूल टीचर के पास सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर इसके समकक्ष और pre school teacher education programme के अनुसार कम से कम एक साल का डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए या बीएड होनी चाहिए। प्राइमरी स्कूल खोलने के लिए क्या गाइडलाइंस होती है वो भी जान लेते हैं। भारत में प्राथमिक शिक्षा की बहुत आवश्यकता है, इसलिए यहाँ पर छोटे शहरों और गाँवों से लेकर बड़ी जगहों तक बड़ी जगहों तक प्राइमरी स्कूल खोलना कहीं से भी गलत कदम नहीं है। यदि आप प्राइमरी स्कूल खोलना चाहते हैं तो सर्वप्रथम तो आपकी स्कूल एक ट्रस्ट या संस्था होनी चाहिए, जिसके कम से कम तीन सदस्य हों। इसके लिए इंडिया ट्रस्ट एक्ट या सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट में अपना रजिस्ट्रेशन कराया जा सकता है। इस सोसाइटी को नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए मतलब कि स्कूल से मिले प्रॉफिट को शिक्षा के लिए उपयोग किया जाए, इससे किसी भी सदस्य को कोई निजी फ़ायदा ना हो। इसके लिए अन्य उन सदस्यों को भी शामिल करने की सलाह दी जाती है, जिनके पास शिक्षा संबंधित अनुभव हो। भारत में स्कूल खोलना तो आसान है, लेकिन इससे फ़ायदा कमाने के लिए काफ़ी इन्वेस्टमेंट और मेहनत की आवश्यकता होती है। निजी स्कूल भारत में तेज़ी से प्रगति कर रही है, लेकिन इनके आपस में कंपटीशन बढ़ने के कारण छोटे स्तर पर स्कूल खोलने की रिस्क भी बढ़ रही है। इसके लिए यदि कोई अच्छी फ्रेंचाइजी के साथ काम मिल गया तो राह बहुत आसान हो जाती है, वरना कई वर्षों तक स्कूल से फ़ायदे नहीं मिलते हैं। ट्रस्ट या सोसाइटी द्वारा स्थापित की गई स्कूल से मिले मुनाफों को बांटने में भी काफ़ी लीगल और तकनीकी समस्याएँ आती हैं। प्रमोशन के लिए विभिन्न मार्केटिंग तकनीक की आवश्यकता होती है, जिसमें ऑनलाइन और फ़िज़िकल प्रमोशन की आवश्यकता होगी, जैसे स्कूल की वेबसाइट तैयार करना, होर्डिंग्स बनाना, डिजिटल मार्केटिंग करना इत्यादि। वैसे भी किसी भी बिज़नेस को शुरू करने के लिए मार्केटिंग एक ज़रूरी भाग है और स्कूल के लिए तो छात्रों और अभिभावकों को आकर्षित करने के लिए मार्केटिंग और भी ज़रूरी हो जाती है। अपने स्कूल के लिए आकर्षक वेबसाइट और होर्डिंग तैयार करें और शहर भर में प्रचारित करें। विज्ञापनों से अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। यदि स्कूल को अपग्रेड कर रहे हैं तो स्कूल को अभी तक की उपलब्धियों को भी विज्ञापन और होर्डिंग में बताएँ। जब आप अपना बिज़नेस प्लान सबमिट करवाते हो, तब फ़ीस का निर्धारण भी पहले से तय करना ज़रूरी है। आप इस हेतु गवर्नमेंट ग्रांट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अब अभिभावकों की आवश्यकता को भी समझ लें और उनके साथ कुछ मीटिंग्स भी करें। कुछ अभिभावकों की उम्मीदें बहुत ज़्यादा होती हैं हायर सेकेंडरी स्कूल से और ये प्ले स्कूल और प्राइमरी स्कूल के बच्चों के अभिभावकों की उम्मीदें कुछ अलग होती हैं। ऐसे में ज़रूरत के मुताबिक मार्केटिंग करें। वैसे स्कूल खोलने के लिए आवश्यक दस्तावेजों की लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन कुछ मुख्य डॉक्यूमेंट्स जो चाहिए वो हैं बैंक ड्राफ्ट, ट्रस्ट या सोसाइटी मैनेजिंग कमेटी द्वारा जारी किया गया registration letter, non proprietor character of society, NOC, health and sanitation certificate, safe drinking water, appendix of affiliation bylaw, building safety certificate, balance sheet या financial status certified by balance sheet, salary paid through ECS या cheque, infrastructure detail photograph, view roof of school जिसमें प्लेग्राउंड भी हो और चारों तरफ़ की बाउंड्री वॉल की photo, staff, EPF deduction certificate चाहिए होता है। इस बिज़नेस में आपको काफ़ी मुनाफा है और आप इससे बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं अगर आप इसकी फ्रेंचाइजी लेते हैं तो। तो उम्मीद है आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपको बहुत सारी जानकारी इससे प्राप्त हुई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं आपके साथ ऐसे ही businessideas लाती रहती हूँ। उन businessideas को जानने के लिए आप हमें फॉलो ज़रूर करिए। मैं आपसे फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।